हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो? तो आशा है कि आप सब अच्छे से होंगे। देखिए, बसंत का मौसम आ गया है। देखिए, चारों तरफ़ फूल ही फूल बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। गार्डन एकदम हरा भरा हो गया है। गर्मियों में आने वाली सब्ज़ियाँ जो अभी बोई जाती हैं तो इस मौसम में अगर हम बो देते हैं तो गर्मी में बहुत अच्छे से हमको ऑर्गेनिक सब्ज़ियाँ मिलने लगती हैं। पिछली वीडियो में हमने भिंडी, पालक और टमाटर के कुछ बीज बोए थे और अभी और भी हम बीज बोएँगे गर्मी की सब्जियों के। तो हम इसके लिए मिट्टी बना ले रहे हैं। ये सैंड और सॉइल का और कोकोपीट का तीनों का बराबर मिक्स करके हम अच्छी तरीके से मिला लेंगे तो बहुत ही अच्छी वेल्डन मिट्टी तैयार हो जाएगी। तो इस प्रकार हम मिट्टी को अच्छे से मिक्स कर ले रहे हैं। और छोटे छोटे फाइबर के ग्लास में नीचे से अगरबत्ती की सहायता से आप छेद कर लीजिए। तो हमने इसमें अगरबत्ती की सहायता से छोटे छोटे छेद बना लिए हैं और सब में यही मिक्स, सॉइल मिक्स हम भर देंगे और थोड़ा थोड़ा ग्लास खाली रखेंगे, जिसे बीज लगाने के बाद ऊपर से हल्की मिट्टी कवर कर सकें। तो इस प्रकार सारी ग्लास हम भर ले रहे हैं जितना हमको बीज बोना है। गर्मी में होने वाली सब्जियों के बीज हमने लिए हैं। तो सबसे पहले हम खीरे के बीज को बोएँगे, जो गर्मी में अप्रैल तक बहुत अच्छे से हम हार्वेस्टिंग कर लेंगे। तो देखिए ये खीरे अच्छे तरीके से हम इसको लगा देंगे इसके, इनके बीज को। और जब थोड़ा थोड़ा पौधा उगाएगा तो फिर थोड़ा थोड़ा बड़ा हो जाएगा। तो इसको हम बड़े किसी बॉक्स में, कंटेनर में कहीं भी लगाएँगे। पहले हम इनमें लगा देते हैं। तो फ्रेंड्स, ये देखिए खीरे का बीज निकाल रहे हैं हम। ये देखिए छोटे छोटे बीज ये।
और ये इनमें दवा भी लगी हुई है और ये बीज खराब नहीं होंगे। ये इनका सबका मुँह नोक वाला हिस्सा ऊपर रहे, इतना ध्यान रहे। तीन तीन बीज हम लगा रहे हैं, जैसे हमको पता रहे कि तीन बीज लगे हुए हैं। और अच्छे तरीके से इनको लगा देंगे। जब छोटे छोटे पेड़ हो जाएँगे तभी इनको हम किसी बड़े गमले या कंटेनर में लगाएँगे और फिर ऊपर से मिट्टी से कवर कर ले देंगे। तो ये हमारे खीरे के बीज लग गए। अब हम नेनुआ या तुरई इसका बीज लगाएँगे, जो गर्मी में बहुत अच्छे से होते हैं और इससे घर में ही लगा लेंगे तो हमको बहुत अच्छी ऑर्गेनिक सब्जियाँ मिलेंगी। ये देखिए हम, ये है तुरई या नेनुआ का बीज। एक एक ग्लास में हम दो दो ही लगाएँगे और चार पांच बीज हम बोएँगे क्योंकि हमें दो तीन पेड़ की ज़रूरत पड़ेगी। ये देखिए, नहीं तो कभी-कभी कोई कोई बीजा नहीं उगता है। ये देखिए नोक का हिस्सा ऊपर होना चाहिए। तो इस प्रकार हम दो तीन ग्लास में ऐसे ही लगा देंगे। ये देखिए, और ऊपर से मिट्टी से कवर करेंगे। इससे हमारे पौधे बहुत आराम से उगाएंगे। करेला भी गर्मियों में होने वाली बहुत अच्छी सब्जी है, तो इनका भी बीज हम लगाएंगे। ये देखिए करेले के बीज है, ये नोक का हिस्सा ऊपर होना चाहिए, ऐसे ही हम लगा देंगे। बहुत आसानी से ये दो दो बीज हम लगा दे रहे हैं और ये चार पाँच दिन में उगाएंगे फ्रेंड्स। ये देखिए नोक का हिस्सा हमने ऊपर रखा है, ऊपर से कवर कर देंगे मिट्टी से। तो दो तीन पेड़ तो हमें अच्छे से मिल ही जाएंगे, चार पांच पेड़ हम लगा दे रहे हैं। अब हम ककड़ी का बीजा लगाएंगे। बहुत ही अच्छी गर्मी में ये बहुत ही अच्छी सब्जी होती है।
खाने में बहुत ही स्वादिष्ट, सलाद में किसी भी चीज़ में आप मिला के खा सकते हैं। तो बहुत ही अच्छी अपने घर में ही होगी तो फ्रेंड्स उसकी बात ही अलग है। ये देखिए दो दो चार चार बीज हम डाल दे रहे हैं, ऊपर से कवर कर दे रहे हैं। और फ्रेंड ये देखिए हमने भिंडी भी बो रखी है, जो पिछली वीडियो में हमने आपको दिखाया था। सारी सीडलिंग, ये पालक भी देखिए फ्रेंड्स उग रही है छोटी छोटी। ये देखिए दो तीन दिन हुआ हमको लगाए, ये देखिए पालक भी हो जाएगी। और फ्रेंड्स हमको अभी चौलाई लगाना है, अभी बीजा रखा हुआ, ये सारी सीडलिंग हमारी रखी हुई हैं। और फ्रेंड्स दो तीन फ्लावर के बीज भी पड़े हुए थे, वो भी लगा दिए हैं हम। ये बैगन के पौध भी हम लेके आए थे, गोल वाली बैगन है, तो उन मार्केट में आपको पौध भी मिल जाते हैं। देखिए बैगन के छोटे छोटे ये पौधे ये लगाए हुए हैं अभी, अभी थोड़ा शौक में है ये। और प्याज भी हमने लगाया है, ये देखिए, जो कि नीचे बल्ब इनके बन जाएंगे, हम पौध लेके आए हैं।
अगर फ्रेंड्स इनको हम बल्ब से उगाते हैं तो ये इनमें पत्तियां ही मिलती हैं। अगर बीजों से उगाएंगे तो इनमें हमको बल्ब मिलेंगे, यानी प्याज। अभी फ्रेंड इनको हम इकट्ठे ही लगा दिए हैं, फिर अच्छे से जब मिट्टी तैयार हो जाएगी तो लगाएंगे।
गोभी का भी पौध छोटा छोटा लाए हैं। ये देखिए हम कंटेनर भी, ये देखिए थर्मोकोल का लाए हैं। तो इस प्रकार हम कुछ सब्जियों को उगाने का इंतज़ाम कर रहे हैं फ्रेंड्स। तो आगे जो भी हमारे पौधे ग्रोथ करेंगे तो आपको हम वीडियो में शेयर करेंगे। आपको ये वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।